राम राम चैनल पर नए हैं तो इसे सबस्क्राइब करके नॉटिफिकेशन को आल पे सेट करें इल्म राज तेरा खाजाने की जाबी फकीरी मुकम्मल यादेगा नवाभी भरस्पती खाना नंबर एक की चंद लाईने हैं जो अपने आप में व्रहस्पति खाना नंबर एक के पूरे रहस से उपाए को छुपाए हुए है इल्म विद्या को एजुकेशन को बोला जाता है ठीक है राज राजदर्बार यानिके गॉर्मेंट को बोला जाता है ठीक है अब यहाँ पर समझाने की ये कोशिश की गई है विद्या सरकारी किसी कॉलेज से कम से कम डिगरी होल्डर आप हो जाओ यानि कि बीए की पढ़ाई तक कम से कम बीए की पढ़ाई आप कर लो तो आपको सरकार से भी लाब मिलेगा जीवन में धन खजाना आपके जीवन में भरपूर होगा और आप एक उच्छ पद पर या पुजिशन पर भी पहुँचेंगे अगर आप नहीं भी पढ़ाते तो आपको ये चीज़े तो नहीं मिलेगी ना सरकारी लाब मिलेंगे ना सरकारी तोर पर आप उच्छ पद पर पहुँच पाएंगे या जीवन में बड़ी पुजिशन ले पाएंगे लेकिन फिर भी फकीर कमाल के होंगे आशिरवाद देने की ताकत आप में फिर भी बरकरार रहेगी लेकिन फकीर एक खाना बदोस जिंदगी जीता है जिसका परिवार किसी ना किसी तरीके से पस नहीं पाता अगर हो तो बिखर जाता है या एक फकीर को पूरी तरह से परिवार का सुख या संसारिक सुख नहीं मिल पाते अगर तो आप संसारिक सुख लेने के इच्छुक हैं तो कम से कम बिखर की पढ़ाई किसी सरकारी कॉलज या सरकारी सहायता प्राप्त कॉलज से जरूर ले अगर कम पड़े लिखे हैं तो उमर का कोई भी मुकाम नहीं होता ग्यान को हासिल करने के लिए तो आप किसी भी कॉलेज या शिक्षन संस्थान अगर सरकारी है तो ठीक है नहीं तो वैसे ही विद्या ग्रहन करनी शुरू करते या आपकी जो रूची है होबी है उसके अनुसार शिक्षा गरहन करनी शुरू करते कहने का मतलब ग्यान बढ़ना शुरू करते ग्यान क्या है सूर्य है सूर्य की मदद खाना नमबर एक में जब भरहस्पति को मिलेगी तो जीवन में सुख ही सुख होंगे तो यही इन लाइनों का मतलब है इनमें ही सारे उपाए हैं इनमें ही सारे फल हैं इन दो लाइनों में ही सारे भरहस्पति खना नमबर एक का रहास्य छुपा हुआ है तो ये वीडियो शेर ज़रूर करें कमेंट करें लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन को आल पे सेट करें और अगले वीडियो तक के लिए जया मादा